डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 3rd semester के geography यानी कि भूगोल के most important question and answer के बारे में। जिन भी छात्रों की परीक्षा आने वाले दिनों में है उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को पूरा जरूर देखते रहिएगा। आते हैं आज के इस पहले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। कई सारे क्वेश्चन हैं, सारे महत्वपूर्ण हैं आप सभी के लिए, तो वीडियो को पूरा जरूर देखते रहिएगा, ठीक है। आप लोगों के डिमांड के हिसाब से मैंने क्वेश्चन भी प्रस्तुत किया है और उसका उत्तर भी, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है भैया पर्यावरण का अर्थ बताइए, या फिर पर्यावरण किसे कहते हैं, या फिर पर्यावरण की परिभाषा दीजिए। ऐसा आपको प्रश्न देखने को मिल सकता है, ठीक है। लेकिन लगभग लगभग जो उत्तर होगा वो सिमिलर ही होगा, ठीक है। तो सबसे पहले अर्थ जानते हैं, ठीक है। उत्तर में लिखेंगे जब भी प्रश्न आएगा कि वे सभी बाहरी पारिस्थितिकीय एवं तथ्य जिनका संबंध मानव और उसके जीवन के क्रियाकलापों से है, ठीक है, सम्मिलित रूप से पर्यावरण कहलाते हैं। तो कहने का मतलब ये है वो सभी बाहरी परिस्थितियाँ यानी कि जो फिजिकली होती हों, ठीक है, एवं तथ्य मतलब फैक्ट जिनका संबंध जो है ना मानव जीवन, मानव और उसके जीवन में, मान लीजिए मैं हूँ और आप सभी हैं, ठीक है, तो आपके जीवन में कुछ ऐसे क्रियाकलाप होते हैं, मतलब कि डेली रूटीन है, कहीं आना जाना, कुछ देखना, ठीक है, ठीक है, तो ये सब चीज़ें जो है ना, ये उसके जीवन की जो मतलब स्टेज है, मान लीजिए कि आज आप 2 साल के थे, कल 5 साल के हुए, 20 साल के हुए, 25 साल के हुए, और आपके कोई फंक्शन है, कहीं जाना है, कुछ काम है, ठीक है, तो ये जो क्रियाकलाप चलते हैं ना एक तरीके से, इसको ही हम पर्यावरण कहेंगे, ठीक है। इस प्रकार लिखेंगे, सिंपल सी परिभाषा। उसके बाद लिखेंगे कि इस प्रकार पृथ्वी का मानव विकास और वृद्धि को प्रभावित करने वाली सभी दशाएं उसके पर्यावरण का अंग मानी जाती हैं। तो मतलब कि इस प्रकार, यानी कि ये जो प्रोसेस हुआ पूरा का पूरा, इस प्रकार पृथ्वी यानी जो आप लोग देख जानते हैं पृथ्वी, ठीक है, ज़मीन, ठीक है, मानव विकास यानी मनुष्य का जो विकास हो रहा है, वो चाहे आपका फिजिकली विकास हो रहा हो या फिर आपका फाइनेंशियली विकास हो रहा हो या फिर आपका किसी सामाजिक विकास हो रहा है, किसी भी प्रकार का विकास हो सकता है, ठीक है, और वृद्धि उसमें हो रही हो, ठीक है, इन सभी प्रभावित करने वाली सभी जो दशाएं हैं, ठीक है, कितनी कौन सी दशाएं हैं जो आपके मानव विकास हो रहा है, आपका जो विकास हो रहा है, आपका जो उम्र बढ़ रही है, एज बढ़ रही है, आपके जो समाज में लोग जानने लगे हैं, जो आपका रुपया पैसा धर्म के बारे में, ठीक है, तो कुल मिला के मानव विकास और वृद्धि को प्रभावित करने वाले सभी दशाएं, ठीक है, जो भी कंडीशन है, ठीक है, उसके पर्यावरण का अंग मानी जाती हैं, ठीक है, जिसे हम पर्यावरण कहते हैं, ठीक। उसके बाद लिखेंगे पर्यावरण का सामान्य अर्थ है भौतिक परिवेश, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, पढ़िए, नेचुरल इन्वायरमेंट, ठीक है, यानी कि भौतिक परिवेश से है जो पृथ्वी के जैव जगत को आवृत किए हुए है तथा उसके प्रभाव से जीवन स्पंदित होता है। आवृत मतलब घेरा हुआ है एक तरीके से, ठीक है, घेरा हुआ है और उसी के प्रभाव से जीवन जो है स्पंदित है, मतलब कि जीवन जो चल रहा है, कट रहा है और लोग जी रहे हैं अपना जीवन। तो ये हो गया सिंपल सा पर्यावरण का अर्थ। अब जानेंगे पर्यावरण की परिभाषा के बारे में। पर्यावरण की परिभाषा जो है अलग-अलग जो प्रमुख विद्वान हैं उनके अनुसार अलग-अलग है। जैसे कि एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है फीटिंग, ठीक है। तो फीटिंग के अनुसार पर्यावरण की परिभाषा क्या है, इन्होंने क्या बताया पर्यावरण की परिभाषा? तो इन्होंने कहा है कि जीवों के, यानी कि जिनमें जीव हो, चाहे आप मनुष्य हो, चाहे आप जानवर हो, चाहे आप पशु पक्षी, यानी कि जीव जिसके अंतर्गत निवास करता हो, ठीक है, जीव हो जिस, ठीक है, जीवों के पारिस्थितिकी कारकों का योग पर्यावरण है। यानी कि जो जीव हैं उनके पारिस्थितिकी कारक जो हैं, उनके जो संपूर्ण योग है, उनका जो प्लस पॉइंट है वही पर्यावरण है। अर्थात जीवन की परिस्थितियों के समस्त तथ्य मिलकर वातावरण कहलाते हैं। यानी कि जो जीवन है वो चल रहा है, उसके जो सम, जो बहुत यूनिक यूनिक फैक्ट होते हैं, जो मेन मेन चीज़ें होती हैं, ठीक है, वही सब मिलकर वातावरण कहलाते हैं, जिसे हम कहेंगे पर्यावरण। तो ये हो गया फिटिंग के अनुसार। अब वहीं पर टासले एक है, ठीक है, टासले एक विद्वान है, इन्होंने कहा कि प्रभावकारी दशाओं का वह संपूर्ण योग जिसमें जीव रहते हैं वातावरण कहलाता है। जिसमें जीव रहते हैं, ठीक है, वातावरण कहलाता है। तो जीव आप लोग समझते हैं कि चाहे वो इंसान हो, चाहे आपका जानवर हो, चाहे पशु पक्षी, ठीक है, तो सबके अंदर भाई जीव है। तो उसकी जो परिस्थितियाँ हैं भाई, वो पैदा होगा तो बढ़ेगा, उसके बाद वो अपने खाने पीने की व्यवस्था पहुँचेगा, फिर वो कैसे उसकी जो दिनचर्या है, जो उसका क्रियाकलाप है वो क्या है, वो बढ़ता रहेगा और उसका जो पूरा योग है, ठीक है, वही बताया जा रहा है कि जिसमें जीव रहते हैं उसे वातावरण कहेंगे, ठीक है। तो सिंपल सी परिभाषा लिख देंगे। अब अगली क्वेश्चन, मतलब कि अगला क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी का अर्थ एवं परिभाषा बताइए। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि पारिस्थितिकी जो है ना वो इकोलॉजी का हिंदी रूपांतरण है। इकोलॉजी यूनानी भाषा के दो शब्दों ओकियोस तथा लोगस से मिलकर बना है, जिसमें ओकियोस का शाब्दिक अर्थ है निवास स्थान तथा लोजस का अर्थ है अध्ययन, यानी कि निवास स्थान का अध्ययन करना, जहाँ पर जीव रहते हैं, जहाँ पर कोई वास कर रहा है, निवास स्थान है किसी का, उस चीज़ के बारे में जानकारी लेना कि जैसे घर में लोग रह रहे हैं तो घर का अध्ययन करना, कि जानकारी लेना, कैसे बना कैसे नहीं बना है, इसमें कहाँ पर क्या रखा जा सकता है, कैसे किया जा सकता है, उसके बारे में जानकारी लेना, ठीक है, अध्ययन करना, ठीक है। इस प्रकार शब्द की उत्पत्ति के आधार पर पारिस्थितिकी को स्पष्ट किया जा सकता है कि जीवों का उन्हीं के निवास स्थान के परिप्रेक्ष्य में अध्ययन करना पारिस्थितिकी है, ठीक है। क्या है? जीवों का, यानी जहाँ पर जीव रहते हैं, चाहे मनुष्य हो चाहे पशु पक्षी, मैं बार बार बता चुका हूँ, निवास स्थान जहाँ पर रहते हो, ठीक है, उनके परिप्रेक्ष्य में उनके जहाँ पर रहते हैं उसकी अध्ययन करना, ठीक है, जहाँ पर रहते हैं, ठीक है, उसकी जानकारी लेना, ठीक है, वही होता है पारिस्थितिकी। इसे जीव एवं उसके स्थान से संपूर्ण जैविक अजैविक संघटकों के अध्ययन का बोध है। इतना ही नहीं बल्कि इसके अंतर संबंधों की जटिल प्रक्रिया की ओर भी संकेत मिलता है। साथ ही पारिस्थितिकी में पाई जाने वाली समानता एवं असमानता भी इसके अंतर्गत सम्मिलित होती हैं। ठीक है, तो बेसिक आप उतना ही लिख देंगे तब भी आपको नंबर मिल जाएंगे। कहाँ तक? यहाँ तक। यहाँ तक ज़रूरी आपको लिखना है और ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, बाकी आप इग्नोर भी कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद कुछ पॉइंट्स और हैं जिनके बारे में जानते हैं। जो पारिस्थितिकी शब्द का, जो पारिस्थितिकी प्रश्न बहुत ही हाई लेवल का परीक्षा में आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है। ठीक है, तो जो पारिस्थितिकी शब्द है इसका जो सर्वप्रथम प्रयोग है वो कब किया गया था? अट्ठारह सौ उनहत्तर में किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? ठीक है, जर्मन में किया गया था और जर्मन में किया गया था यानी जर्मनी में, और जिन्होंने किया था उनका नाम है, ठीक है, अर्नस्ट हैकल। क्या नाम है? अर्नस्ट हैकल के द्वारा उन्नीस सौ उनहत्तर में जर्मनी में ए, किया गया था। ठीक है, किस चीज़ का? पारिस्थितिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग याद रखेंगे। उसके बाद महोदय ने किया था, ठीक है, कौन? अर्नस्ट हैकल जी ने। और उसके बाद हैकल के अनुसार पारिस्थितिकी वातावरण और जीव समुदाय के पारस्परिक संबंधों के अध्ययन को कहते हैं। जो पारिस्थितिकी वातावरण जो है और जीव समुदाय, ठीक है, के पारस्परिक जो संबंध होता है, जो रिलेशन होता है, ठीक है, उसके अध्ययन करना, ठीक है, जो अध्ययन होता है, जानकारी मिलती है, उसी को हम कहते हैं। ठीक, तो इस प्रकार लिखेंगे पारिस्थितिकी के बारे में। क्लियर? चलिए, और अगला प्रश्न है कि भैया पारिस्थितिकी की संकल्पना का संकल्पना जो है इसको स्पष्ट कीजिए। फिलहाल ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन क्वेश्चन है तो हम आपको बता दे रहे हैं। पारिस्थितिकी संकल्पना का विकास क्रमशः धीरे धीरे हुआ है। मैं जो भाई पारिस्थितिकी संकल्पना है, इसका जो विकास है, डेवलपमेंट है, वो धीरे धीरे हुआ। जैसे कि मान लीजिए आपकी उम्र है वो अब दस साल के थे, फिर ग्यारह के हुए, फिर बारह के हुए, उसी तरह यहाँ पर धीरे धीरे इसका विकास हुआ। उसके बाद हिप्पोक्रेटस अरस्तु जो कि ये प्रमुख विद्वान है, ठीक है, एवं अन्य ग्रीक कालीन विद्वान के विचारों में पारिस्थितिकी का ज्ञान का आभास मिलता है, यानी कि कुछ उसके बारे में आभास जानकारी हो मिलती है। ठीक है, कुछ ईसा पूर्व, ठीक है, चौथी सदी में थियोफ्रेटस ने जीवों एवं उनके पर्यावरण के परस्पर संबंधों का सर्वप्रथम वर्णन किया, यानी कि जो जीव होते हैं उनका जो पर्यावरण है उसके बारे में और उनके संबंध के बारे में उसका वर्णन किया, जानकारी ली। ठीक है, अतः इन्हें विश्व का प्रथम पारिस्थितिकी विज्ञान माना जाता है। किनको माना जाता है? कुछ जो प्रमुख विद्वान है जैसे अरस्तु एवं हिप्पोक्रेटस। ठीक है, अतः इन्हें विश्व का प्रथम पारिस्थितिकी वैज्ञानिक माना जाता है। डार्विन एवं मार्क्स के विचारों से भी पारिस्थितिकी संकल्पना का विकास हुआ, यानी कि जो डार्विन प्रमुख समाजशास्त्री और विद्वान है और मार्क्स, ठीक है, इनके कुछ आइडियाज़ हैं, कुछ इनके विचार भी हैं, ठीक है, उससे भी पारिस्थितिकी जो संकल्पना है इसका थोड़ा बहुत विकास हुआ है, ठीक है, ठीक है। तो सिंपल सी परिभाषा है, कोई हार्ड लेवल की नहीं, बस आपको समझने की आवश्यकता है बस, ठीक, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भाई यार आप बीए के छात्र हैं तो इतना स्पष्ट तो है ही, ठीक है। अगला प्रश्न जो कि हाई लेवल का है भी है कि पारिस्थितिकी तंत्र से क्या अभिप्राय है, पर पारिस्थितिकी तंत्र किसे कहते हैं, परिभाषा दीजिए। सभी प्रश्न हो सकता है, तो पहले अभिप्राय जानेंगे, उसके बाद नीचे परिभाषा भी है उसको भी जानेंगे। पारिस्थितिकी तंत्र जैवमंडल का एक छोटा सा नमूना है, अर्थात कई पारिस्थितिकी तंत्रों को मिलाकर एक जैवमंडल बनता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या कह रहा है भैया कि पारिस्थितिकी तंत्र जैवमंडल का एक छोटा सा नमूना है, अर्थात कई पारिस्थितिकी तंत्र को मिलाकर एक जैवमंडल बनता है, ठीक है। तो बहुत आप लोग सोचेंगे जैवमंडल क्या भैया, तो जैवमंडल है ना कि पृथ्वी का वह संपूर्ण भाग या पूरा का पूरा भाग जहाँ पर जीव रहते हों, ठीक है। तो पृथ्वी का वह पूरा क्षेत्र जहाँ समस्त जीव रहते हों वही होता है जैवमंडल, जैसे कि जीव, जंत, पेड़ पौधे, इंसान, ठीक है, इत्यादि, ठीक है, उसे ही जैवमंडल कहेंगे, ठीक। तो उसी से ये मिलकर बनता है। वास्तव में पारिस्थितिकी तंत्र किसी एक छोटे या बड़े स्थान के जीव जंतुओं व उसके भौतिक पर्यावरण के सम्मिश्रण का योग को कहते हैं, यानी कि जो भाई जीव जंतु पेड़ पौधे, ठीक है, वही बताया जा रहा है। इन सभी जीव जंतुओं व उसके भौतिक पर्यावरण के जो सम्मिश्रण होता है, मतलब कि घोल होता है या फिर योग होता है, प्लस होता है, ठीक, सब मिला के उसको ही कहते हैं। जबकि जैवमंडल संपूर्ण पृथ्वी के सभी जीवधारियों व उसके भौतिक पर्यावरण के सकल योग को दर्शाता है। उदाहरण के लिए ले लेते हैं कि कोई झील एक पारिस्थितिकी तंत्र है जिसमें जल की विभिन्न गहराइयों में विभिन्न प्रकार के जीव जल के विभिन्न प्रकृति या भौतिक पर्यावरण के साथ तालमेल रखते हुए क्रियाशील रहते हैं, ठीक है, और उसे ही हम पारिस्थितिकी तंत्र कहेंगे, ठीक है। और उसके बाद आ गया क्वेश्चन भैया पारिस्थितिकी तंत्र की परिभाषा दीजिए, ये भी महत्वपूर्ण है। दे-, देखिए ये प्रश्न हंड्रेड परसेंट श्योर है जो मैं आपको बता रहा हूँ, इन पर तैयार कर लेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है कि भैया मतलब कि पारिस्थितिकी तंत्र की परिभाषा दीजिए, तो पारिस्थितिकी तंत्र निम्नलिखित परिभाषा जो है वो बहुत सारे विद्वान ने अलग अलग दी है। तो वहीं पर पारिस्थितिकी तंत्र की परिभाषा टॉन्सले एक प्रमुख विद्वान है, इन्होंने कहा है कि पारिस्थितिकी तंत्र भौतिक तत्वों का एक विशिष्ट प्रकार है। क्या है पारिस्थितिकी तंत्र? भौतिक यानी कि फिजिकली जो एलिमेंट्स होते हैं उनका एक विशिष्ट टाइप है, प्रकार है, और इनकी संरचना जैविक तथा अजैविक घटकों से होती है। किस चीज़ से होती है? जैविक और अजैविक घटकों से होती है, या अपेक्षाकृत स्थिर यानी कि स्थिर सम स्थिर में होता है, ठीक है, एक स्थान पर रुककर, ठीक है।
यह खुला तंत्र है तथा विभिन्न आकार एवं किस्मों का होता है, यानी कि बहुत सारे टाइप भी होते हैं, बहुत सारे इसकी वैरायटी भी होती है, बहुत सारे किस्म होते हैं, ठीक है, वही बात बताई जा रही है। तो ये दी है परिभाषा टंसले ने, ठीक है। और अगली परिभाषा है आर एल लिडमैन, ठीक है, लिंडमैन के अनुसार। तो इन्होंने कहा है कि पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किसी भी परिमाण में किसी स्थान समय इकाई के अंतर्गत भौतिक, रासायनिक, जैविक पराक्रमों से निर्मित तंत्र के लिए किया जाता है। हालांकि आप ऊपर वाला तैयार कर लीजिएगा या इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। अगला भैया प्रश्न कह रहा है कि पारिस्थितिकी तंत्र के अजैवीय घटकों का उल्लेख कीजिए, ठीक है। तो पारिस्थितिकी तंत्र के कुछ अजैवीय घटक हैं जो कि हम आपको बताने वाले हैं, जैसे कि नंबर एक पे जलवायुवीय घटक, इसके अंतर्गत वो सभी तत्व आते हैं जो जलवायु की संरचना करते हैं, जैसे कि ताप, वायु, आर्द्रता, जल, ये सभी क्या हैं, जलवायुवीय घटक हैं। उसके बाद अगला जो घटक है वो अकार्बनिक पदार्थ है। तो अकार्बनिक पदार्थ के अंतर्गत क्या आता है चलिए जानते हैं। इसके अंतर्गत नाइट्रोजन गैस, कैल्शियम, फास्फोरस, जल, वायु गैस इत्यादि घटक आते हैं। इन सबके वातावरण में अनेक चक्र होते हैं, ठीक है। ये हो गया दूसरा अजैवीय घटक, ठीक है। और अगला जो घटक है वो है कार्बनिक पदार्थ या घटक। इस वर्ग में वे पदार्थ आते हैं जो जीवीय अंश को अजीवीय अंश से संबंधित करते हैं, जैसे प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, लिप, ठीक है, लिपिडस। तो ये हैं कार्बनिक पदार्थ या घटक। तो इस प्रकार लिखेंगे पारिस्थितिकी तंत्र के अजैवीय घटकों के नाम और उसके बाद उसके बारे में थोड़ा परिचय, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हाई लेवल का भी प्रस्तुत है आप सभी के समस्त कि जैविक घटक किसे कहते हैं। तो जैविक घटक घटक जो होता है इसमें समस्त जो जीवधारी मतलब जिसके अंदर जान है, ठीक है, वो सभी सम्मिलित किए जाते हैं, ठीक। उसके बाद शामिल किए जाते हैं, इकट्ठा किए जाते हैं, जोड़े जाते हैं, आप कुछ भी कह लीजिए। और उसके बाद पारिस्थितिकी तंत्र में जंतु तथा मादप, सॉरी, पारिस्थितिकी तंत्र में जंतु तथा पादप समुदाय साथ साथ रहते हैं। क्या रहते हैं, एक साथ रहते हैं, जो किसी न किसी प्रकार से परस्पर समृद्ध होते हैं, कहीं ना कहीं एक दूसरे पे जानते हैं, पहचानते हैं, जुड़े होते हैं, ठीक है, एक दूसरे से संपर्क होता है, ठीक है। लिंडमैन यानी कि प्रमुख विद्वान, इन्होंने इस संबंध में 1942 में अपनी संकल्पना प्रस्तुत करते हुए यानी कि अपनी राय प्रस्तुत करते हुए बताया है कि विभिन्न प्रकार के जीवों के परस्पर संबंधों का आधार भोजन है। यानी कि जितने भी प्रकार के जीव हैं विभिन्न प्रकार के, ठीक है, सोसाइटी में, समाज में, जंगल में, कहीं पर भी, या पूरे आप लोग कह सकते हैं जैवमंडल में, ठीक है, जितने भी प्रकार के जीव परस्पर मतलब रहते हैं, उनका जो संबंध है वो मेन भोजन है, यानी कि उनका जो भाई मेन आधार है वो भोजन है। वो किसी भी माध्यम से हो सकता है, कुछ चीज़ें होती है प्रकाश से भोजन लेती है, कुछ चीज़ आप लोग खाद्य पदार्थ से लेते हैं, ठीक है, अलग-अलग जो जैवमंडल में जीवधारी हैं, ठीक है, वो अलग अलग अपना अपना भोजन अलग अलग माध्यमों से प्राप्त करते हैं, लेकिन उनका मुख्य आधार भोजन ही है, ठीक है। तो एक पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटक उसके पोषक संरचना को दर्शाते हैं। पोषण संबंधों की दृष्टि से जैविक घटक को तीन भागों में बांटा गया है। पहला है उत्पादक, दूसरा उपभोक्ता, तीसरा है अपघटक, ठीक है। इन तीनों घटकों में डिवाइड किया गया है जैविक घटक को, यानी कि इसको, ठीक है, याद रखेंगे। जैविक घटक को तीन भागों में डिवाइड किया गया, पहला उत्पादक, दूसरा उपभोक्ता, तीसरा अपघटक, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसके बारे में, ठीक है। अभी आपने देखा यहाँ पर भैया जैविक घटक, अब साथ साथ लगे हाथ आप लोग अजैविक घटक भी जान लीजिए, ठीक है। तो अजैविक घटक में पढ़ते हैं, लिखा है कि पारिस्थितिकी तंत्र में पाए जाने वाले समस्त अजैविक पदार्थ उसके अजैविक घटक कहलाते हैं, यानी कि जो अजैविक पदार्थ होते हैं वही अजैविक घटक कहलाते हैं। ये पदार्थ निरंतर जैविक एवं अजैविक घटकों में परिवर्तित होते रहते हैं, मतलब कि परिवर्तित मतलब कि वो ऑटोमेटिक उसमें चेंज होते रहते हैं, ठीक है। और इस प्रकार निर्जीव वातावरण के तत्व जैविक घटकों को नियंत्रित करते हैं, यानी कि जिनमें निर्जीव वातावरण के तत्व, ठीक है, यानी कि जिसमें के अंतर्गत जी मतलब जान नहीं है, ठीक है, वातावरण के तत्व ये जो एलिमेंट्स होते हैं उनमें नियंत्रित करते रहते हैं। संरचना की दृष्टि से इन अजैविक पदार्थों को तीन भागों में बांटा गया, ठीक है। ऊपर जैविक घटकों को भी तीन भागों में बांटा गया और अजैविक घटकों को भी तीन भागों में बांटा गया। तो अजैविक घटक के कुछ भागों में बांटा गया, उनका नाम पहला अकार्बनिक है, दूसरा कार्बनिक है और तीसरा जलवायु है, ठीक है। ये तीन भागों में डिवाइड किया गया है जैविक सॉरी अजैविक घटक को, ठीक है। दोनों को तीन तीन में भागों भागों में डिवाइड किया गया है, जिनके बारे में मैंने आपको बताया। अगला प्रश्न है भैया भौतिक पर्यावरण किसे कहते हैं, ठीक है, यानी कि फिजिकली इन्वायरमेंट इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें लिखेंगे कि भौतिक पर्यावरण से मतलब या फिर अभिप्राय भौतिक कारकों से, यानी कि जो फिजिकली होते हैं, ठीक है, यानी कि फिजिकली के मतलब कि टच करके किसी चीज़ को महसूस करना, वही भौतिक जिसको आप देख सकते हैं, ठीक है। कारक से है जिसमें पर्यावरण के वायुमंडलीय तत्व, सौर ऊर्जा, प्रकाश, तापमान आदि अस्थलजात तत्व जैसे धरातलीय स्वरूप, मृदा, शैल, खनिज आदि जलीय तत्व, जल राशियाँ, सागरीय जल, धरातलीय जल, भूमिगत जल आदि तथा स्थित जात तत्व सम्मिलित किए जाते हैं। इन कारकों को तीन प्राकृतिक वातावरण के तत्व, प्राकृतिक वातावरण की प्रक्रिया तथा प्राकृतिक वातावरण की शक्तियों में विभाजित किया जाता है, यानी कि डिवाइड किया जाता है। कितने में? तीन में, ठीक है। तो पहला जो है प्राकृतिक वातावरण की प्रक्रिया है, दूसरा प्राकृतिक वातावरण की शक्तियां हैं, ठीक है, और एक और है प्राकृतिक वातावरण के तत्व, ठीक है, पहला यहाँ से शुरू होता है, एक नंबर देखिए तीन में डिवाइड किया गया भाग में, पहला तो ये यहाँ से यहाँ तक, दूसरा यहाँ से यहाँ तक, ठीक, और तीसरा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो ये समस्त कारक समेकित रूप से भौतिक पर्यावरण का निर्माण करते हैं। अगला है कि सांस्कृतिक पर्यावरण किसे कहते हैं, महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न है। तो भौतिक कारकों में परिवर्तन यानी चेंजेस, संशोधन अथवा परिष्करण करके मानव सांस्कृतिक पर्यावरण का निर्माण करता है। आज भूमंडल का अधिकांश यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा भाग सांस्कृतिक पर्यावरण के रूप में परिवर्तित होने जा रहा है, क्योंकि मानव अपनी प्रौद्योगिकी यानी कि जो इसका प्रौद्योगिकी मतलब कि आप लोग एक तरीके से कह सकते हैं कि बिजनेस, ठीक है, औद्योगिक क्षेत्र, यहाँ पे बिजनेस होता है, ठीक है, औद्योगिक क्षेत्र तथा तकनीकी ज्ञान यानी कि फैक्ट वाली चीज़ें, तकनीकी ज्ञान, टेक्नोलॉजी वाली ज्ञान के आधार पर लगभग सब जगह पहुँच चुका है अथवा अपनी परिस्थिति की जो छाप है, जो अपनी परछाई है, वो छोड़ दी है। भौतिक पर्यावरण की भांति सांस्कृतिक पर्यावरण के तीन अंग, सांस्कृतिक पर्यावरण सॉरी सांस्कृतिक पर्यावरण के भी तीन अंग हैं, सांस्कृतिक वातावरण की शक्तियाँ, प्रक्रिया तथा सांस्कृतिक वातावरण के तत्व, ठीक है, यानी कि पहला जो हो गया वो शक्तियाँ हो गया, दूसरा प्रक्रिया हो गया, तीसरा तत्व हो गया, ये तीन अंग इसके भी हैं, ठीक है, किसके, सांस्कृतिक पर्यावरण के, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भैया पारिस्थितिकी संतुलन किसे कहते हैं, ये भी महत्वपूर्ण, इसको भी आपको तैयार तैयार कर लेना है। प्राकृतिक पर्यावरण के सभी घटकों के अपने मौलिक स्वरूप, गुण धर्म व अनुपात में बने रहने की स्थिरता पारिस्थितिकी संतुलन कहलाती है। जब तक इसमें बाह्य संतुलन ना हो, यानी कि बाहर से कोई संतुलन ना हो, संतुलन की दशा बनी रहती है। प्राकृतिक या मानवीय कारणों से किसी घटक के अनुपात या गुणवत्ता में ह्रास होने पर स्वचालित प्राकृतिक क्रिया विधि में बाधा उत्पन्न होती है, यानी कि ऑटोमेटिक जो होता है तो उसमें क्या होता है, स्वचालित प्राकृतिक क्रिया विधि में क्या होता है, बाधा यानी कि समस्या उत्पन्न हो जाती है एवं पारिस्थितिकी संतुलन जो है वो खराब हो जाता है, बिगड़ जाता है, बैलेंस नहीं बन पाता है। आज पारिस्थितिकी असंतुलन मानव द्वारा प्रकृति में किए गए अत्यधिक हस्तक्षेप का परिणाम है। तो ये सिंपल से परिभाषा आप यहाँ तक ही लिखेंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे यहाँ तक, यहाँ से, ठीक है। कोई हाई लेवल का क्वेश्चन नहीं है इतना कि भाई आपको ज़्यादा डिटेल में तैयार करना हो, बेसिक पढ़ लीजिएगा, हेल्पफुल साबित हो सकता है, ठीक है। ये क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण नहीं, इसलिए इसको हम इग्नोर करेंगे। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन और आंसर बताए हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। बाकी इस पीडीएफ को हम व्हाट्सएप पे दे देंगे, तो आप लोग दो तीन बार इनका क्वेश्चन और उसका उत्तर अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि एक बार मेरे बताने से या फिर आपके पढ़ने से एक बार में नहीं आएगा, तो एक दो बार वीडियो को देख लीजिएगा और पीडीएफ को पढ़ लीजिएगा। और मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।